नमस्कार, NEWS@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं amrit upadhyay। आइए जल्दी से देखें आज की हेडलाइंस क्या हैं। बीबीसी के ऑफिस में आईटी का सर्वे, टैक्स इन्वेजन बना वजह, सर्च से अलग है ये ऑपरेशन। मद्रास हाई कोर्ट में विक्टोरिया गौरी की नियुक्ति पर बवाल, हस्तक्षेप से सुप्रीम कोर्ट का इनकार, संविधान के प्रहरी होते हैं जजेस। QUASICRYSTAL की हुई खोज, प्राकृतिक तौर पर रेयर है ये घटना, नोबेल से सम्मानित है QUASICRYSTAL की खोज। मैं बता दूं कि अगर इस बुलेटिन को पीडीएफ फॉर्मेट में पढ़ना चाहते हैं तो amrit upadhyay 007 टेलीग्राम चैनल पर जाइए, जहां इसकी पीडीएफ मिलती है। खबरों की शुरुआत करें उससे पहले एक बार फिर आप सबके लिए एक ज़रूरी सूचना मैं दे दूं कि आज से StudyIQ IAS Hindi team ने पहली बार हिंदी माध्यम में LIVE Foundation कोर्स लॉन्च किया है। आज शाम 6 बजे इस बैच की शुरुआत हुई है। सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी करने वाले आप सभी विद्यार्थियों के लिए लगभग 13 से 14 महीनों का यह कोर्स है, जो कि बहुत उपयोगी है। इस कोर्स में प्रतिदिन 2.5 से 3 घंटे की नियमित कक्षाएं हैं, साथ ही हैंड रिटन नोट्स, पीडीएफ, मुख्य परीक्षा के लिए उत्तर लेखन इत्यादि और साथ ही मेंटोरशिप जैसे प्रोग्राम्स इसमें शामिल हैं। कोर्स की जानकारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस लिंक पर क्लिक कीजिए, आप कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। छूट प्राप्त करने के लिए अमृत लाइव कोड का प्रयोग कर सकते हैं। अभी एडमिशन्स चल रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में मद्रास हाई कोर्ट में एल विक्टोरिया गौरी की नियुक्ति पर विवाद देखने को मिला था। गौरतलब है कि कॉलेजियम ने विक्टोरिया गौरी को हाई कोर्ट में प्रमोट करने की सिफारिश की थी। हालांकि इस नियुक्ति पर विवाद शुरू हुआ जब मद्रास हाई कोर्ट के वकीलों ने उन पर नफरती भाषण देने का आरोप लगाया। साथ ही भारत के मुख्य न्यायाधीश से सिफारिश को वापस लेने की मांग की थी। सुप्रीम कोर्ट ने इसमें हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया था। साथ ही साफ किया था कि एक उम्मीदवार की राजनीतिक संबद्धता या उनके विचारों की सार्वजनिक अभिव्यक्ति न्यायाधीश के रूप में उनके काम को प्रभावित नहीं करती। उसके बाद विक्टोरिया गौरी ने मद्रास हाई कोर्ट के एक अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। इसके बाद विशेषज्ञों ने चिंता जाहिर की है। दरअसल हाई कोर्ट के जजों की शपथ का वर्णन संविधान की अनुसूची 3 में किया गया है। अनुसूची 3 के मुताबिक हाई कोर्ट के जज की शपथ में कहा जाता है कि वे बिना किसी पक्षपात के न्याय करेंगे। ये शपथ हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए यूनिक है। वे संविधान के प्रहरी माने जाते हैं। इसी के मद्देनजर विशेषज्ञों का सवाल है कि धार्मिक कट्टरता दिखाने वाला व्यक्ति इस शपथ का निर्वहन कैसे कर पाएगा। आपको बता दें कि संविधान की अनुसूची 3 में संघीय मंत्री, संसद के निर्वाचन के अभ्यर्थी, सांसद सदस्य, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों, कैग, किसी राज्य के मंत्री, राज्य विधानमंडल के निर्वाचन के लिए अभ्यर्थी, राज्य विधानमंडल के सदस्य और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की शपथ का प्रारूप दिया गया है।
यहां पर ध्यान रखना है कि राष्ट्रपति की शपथ का प्रारूप अनुसूची तीन में नहीं दिया गया। इस खबर की अहमियत को समझने के लिए साल 2017 में प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए सवाल पर गौर करते हैं। सवाल पूछा गया था, भारतीय संविधान की तृतीय अनुसूची में निम्नलिखित में से क्या उपबंधित है? संघ के मंत्री के लिए पद की शपथ का प्रारूप, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप, भारत के राष्ट्रपति की पद की शपथ का प्रारूप, संसद के सदस्य द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप। कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना था। एक दो तीन, दो तीन चार, एक दो चार या फिर एक दो तीन और चार। इसका सही जवाब है विकल्प सी। हालिया शोध के मुताबिक वैज्ञानिकों ने 12 फोल्ड सिमेट्री वाले QUASICRYSTAL के नए प्रकार की खोज की है। ये QUASICRYSTAL यूएसए के नेब्रास्का में मिला है। वैज्ञानिकों का मानना है कि QUASICRYSTAL किसी एक्सीडेंटल इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज के जरिए तैयार हुआ है। QUASICRYSTAL क्रिस्टल जैसे ही पदार्थ होते हैं, लेकिन इनमें संरचना का फर्क होता है। क्रिस्टल में परमाणु रिपीटिंग पैटर्न में अरेंज्ड होते हैं, जबकि QUASICRYSTAL में परमाणु एक पैटर्न में अरेंज तो होते हैं, लेकिन ये पैटर्न रिपीट नहीं होता। QUASICRYSTAL का प्रयोग non stick frying pan, acupuncture के लिए बनने वाले निडल्स और रेजर ब्लेड में किया जाता है। गौरतलब है कि साल 2011 में डॉन शैचमैन को QUASICRYSTAL की खोज के लिए रसायन के नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था। उन्होंने ये खोज उन्नीस सौ बिरासी में की थी। उससे पहले तक भौतिक विज्ञानियों का मानना था कि हर क्रिस्टल एक रिपीटेड पैटर्न फॉलो करता है। इसके बाद से इनका उत्पादन लैब्स में किया जाने लगा। प्राकृतिक तौर पर QUASICRYSTAL का मिलना एक रेयर इवेंट है। यूएसए में मिला QUASICRYSTAL प्राकृतिक तौर पर हासिल हुआ तीसरा QUASICRYSTAL है। पहली बार साल 2009 में यह रूस में मिला था। दूसरी बार साल 2021 में न्यू मैक्सिको से हासिल हुए डेब्रिस से मिला था। न्यू मैक्सिको यूएसए का एक राज्य है। यहाँ पर साल 1945 में दुनिया में पहली बार न्यूक्लियर एक्सप्लोजन टेस्ट हुआ था। ये QUASICRYSTAL इसी साइट के डेब्रिस से हासिल हुआ था। यूएसए द्वारा किए गए इस टेस्ट का कोड था Trinity. India the Modi question documentary के चलते सुर्खियों में आई बीबीसी एक बार फिर से खबरों में है। दरअसल इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने बीबीसी के दिल्ली और मुंबई ऑफिस में सर्वे किया। CBDT यानी central board of direct taxes के सीनियर ऑफिशियल्स के मुताबिक ये सर्च नहीं था, सर्वे था। इसकी वजह बीबीसी द्वारा टैक्स इवेजन यानी कर वंचन और अनियमितताओं को बताया गया है। हम समझते हैं कि सर्च और सर्वे में फर्क क्या है। इनकम टैक्स एक्ट 1961 ऑफिशियल्स को किसी भी प्रेमाइस में, चाहे वो घर हो या दुकान हो, फैक्ट्री हो, ऑफिस हो, एंट्री की यानी प्रवेश की शक्ति देता है, जहां पर official search and seize operation कर सकते हैं। सर्वे की शक्ति इनकम टैक्स 1961 की धारा 133 ए के जरिए मिलती है।
सर्वे केवल बिजनेस प्रीमाइस में ही कंडक्ट किए जा सकते हैं। बिजनेस आवर्स के दौरान यानी उन्हीं घंटों के दौरान किया जा सकता है, जबकि सर्च ऑपरेशन दिन में किसी भी वक्त किया जा सकता है। सर्वे के दौरान आईटी ऑफिशियल्स डॉक्यूमेंट्स देखते हैं, जैसे कि bank accounts, books of accounts, stock और नॉन वैल्यूएबल डॉक्यूमेंट्स। सर्च के दौरान असहयोग की स्थिति में ऑफिशियल्स किसी दरवाजे, खिड़की आदि को तोड़ सकते हैं। सर्वे के दौरान ऐसा नहीं किया जा सकता। एक तरह से सर्वे सर्च ऑपरेशन का जेंटल वर्जन है। इसका प्राथमिक मकसद सूचनाएं जुटाना होता है। आपको बता दें कि बीबीसी का गठन एक प्राइवेट कॉरपोरेशन के तौर पर 18 अक्टूबर 1922 को हुआ था। तब इसे ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कंपनी के नाम से जानते थे। साल 1926 में हुई स्ट्राइक के कवरेज के चलते बीबीसी को ब्रिटेन की जनता की सराहना मिली। इसी साल ब्रिटेन की संसदीय समिति ने इस कंपनी को क्राउन चार्टेड ऑर्गेनाइजेशन का दर्जा देने की सिफारिश की। इसे ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन नाम दिया गया। कंपनी अंतिम रूप से संसद के प्रति जवाबदेह हो गई, हालांकि अपनी गतिविधियों के लिए इसे स्वतंत्रता हासिल रही। 13 फरवरी को APEDA यानी agricultural and processed food products export development authority ने अपना सैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया। APEDA का गठन संसद ने एक्ट के जरिए किया था। यह अपने अस्तित्व में 13 फरवरी 1986 को आई। APEDA भारत सरकार के वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त निकाय है, यानी कि ऑटोनॉमस बॉडी है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। APEDA को APEDA अधिनियम की अनुसूची एक में शामिल 17 कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद के निर्यात संवर्धन और विकास की जिम्मेदारी सौंपी गई है। बासमती चावल को APEDA एक्ट की अनुसूची दो में शामिल किया गया है। इसके अलावा APEDA को चीनी के आयात की निगरानी की जिम्मेदारी भी सौंपी गई है। APEDA कृषि उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए बुनियादी ढांचे और गुणवत्ता को बढ़ाने के अलावा बाजारों के विकास में भी काम कर रही है। आइए जल्दी से देखते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल बनते हैं। पहला सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्राकृतिक तौर पर QUASICRYSTAL बहुतायत में पाए जाते हैं। QUASICRYSTAL की खोज के लिए 2011 में डॉन शैचमैन को नोबेल दिया गया था। कूट का प्रयोग कर सही कथन चुनना है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक नहीं दो। अगला सवाल, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संविधान की अनुसूची तीन में राज्यों के लिए राज्यसभा की सीटों का वर्णन है। Agricultural and processed food products export development authority Bharat सरकार के कृषि मंत्रालय के तहत स्वायत्त संस्था है। कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक नहीं दो। आइए देखते हैं पिछले बुलेटिन पर आधारित क्या प्रश्न पूछे गए थे और उनके सही जवाब क्या है। पहला सवाल था, सरोजनी नायडू के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उनका जन्म वर्तमान पश्चिम बंगाल में हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला थी वो। स्वतंत्रता सेनानी के अलावा इनका योगदान साहित्य में भी रहा है।
सही कथन को चुनना था, केवल एक, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या फिर केवल तीन। सही जवाब है विकल्प डी, यानी केवल तीसरा कथन सही है। सरोजनी नायडू का जन्म वर्तमान हैदराबाद में हुआ था। वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली भारतीय महिला थीं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला एनी बेसेंट थी। दूसरा सवाल मैंने पूछा था, माइक्रो एलईडी का प्रयोग डिजिटल डिवाइसेज में किया जाता है, इसके लाभ क्या हैं? Micro LED resolution free, bezel free, ratio free और साइज फ्री होते हैं। ओएलईडी की तुलना में बेहतर कलर रिप्रोडक्शन और ज़्यादा ब्राइट होते हैं। कथन को चुनना था सही कूट के माध्यम से, केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों न तो एक नहीं दो। विकल्प सी यानी दोनों कथन यहाँ सही है। तो आज पूछे गए सवालों का जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। उम्मीद है इस कार्यक्रम से आपको ज़रूर फ़ायदा मिल रहा होगा। आज के लिए इतना ही रखते हैं। कल रात नौ बजे फिर से मुलाकात होगी। ख्याल रखिए, ठीक से पढ़ाई कीजिए। नमस्कार।